My dear friends, welcome to Mamma's food corner. Friends, सबसे पहले आपको हैप्पी Independence Day और उसी को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पे मैं तीन कलर की बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लाई हूँ, जो बहुत ज़्यादा यम्मी है और बहुत ही झटपट घर के सामान से बन जाएगी। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर ले याद से, और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। आइए बनाते हैं हमारी Tiranga mithai. इसके लिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक भारी तले वाली कढ़ाई ले ली है और एक मेजरिंग कप भर के जो है शक्कर ले ली है। आप चाहें तो घर में रखी हुई इस तरह से कोई भी कटोरी भी ले सकते हैं नाप के लिए। और यहाँ पे हमने एक कप जो है शक्कर डाली थी, तो एक कप ही मैं इसमें पानी डाल लूँगी और गैस को ऑन कर दूँगी और इसकी हम पतली सी चाशनी रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे एक दूसरा बर्तन मैंने ले लिया है, उसको हम थोड़ा अच्छे से सुखा लेंगे। और उसके बाद हाफ मेजरिंग कप भर के मैं नॉर्मल कुकिंग ऑयल जो होता है बिना फ्लेवर वाला, वो मैं इसमें डाल दूँगी। कोई खुशबू वाला तेल नहीं लेना है हमें इसमें, बिल्कुल जो बिना फ्लेवर वाला ऑयल होता है वो लेना है। और आधा कप ही मैं शुद्ध घी डाल दे रही हूँ। तेल से टेक्सचर अच्छा आएगा और घी से हमारा जो है मिठाई का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसलिए दोनों चीज़ें हमें आधी आधी डालना है। और इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए एक साइड रख देंगे छोटे बर्नर पे। और ये हमारी चाशनी भी बढ़िया अच्छे से बन रही है। अब इसके अंदर जो है मैं करीब तीन से चार हरी इलायची जो है अच्छे से बारीक पीस के डाल दूँगी। इससे हमारी मिठाई का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इसे भी हम हल्का सा मिक्स कर देंगे। अब हमारा जो है शक्कर अच्छे से पानी में घुल चुकी है, बस इसे दो मिनट और हमें बॉईल करना है। और ये जो है आप देख सकते हैं मेरा मोटा पिसा हुआ besan है घर का ही, वो मैं एक कप मेजरिंग कप भर के डाल दे रही हूँ। और हमें फ्लेम को मीडियम से लो पर ही रखना है और इसे अच्छे से किसी चम्मच की मदद से चलाना है ताकि एकदम हमारा बिना गुठलियों वाला मिश्रण बनकर रेडी हो जाए। अच्छे से हम चलाएंगे तो जो गुठलियाँ हैं हो जाएगी अच्छे से बिल्कुल स्मूथ। तो आप देख सकते हैं हमारा बिल्कुल बैटर जो है तैयार हो गया है और जो थोड़ी बहुत दिख रही है वो भी बाद में हो जाएगी ठीक। अब इसके बाद जो हमने तेल और घी हमारा गर्म करने के लिए रखा था लो फ्लेम पे, तो इसको अब हम थोड़ा-थोड़ा बैचेस में डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। जैसे हम पाँच छः बार करके हमें इसे डालना है। और उधर गैस हमें घी और तेल का चालू ही रखना है लो फ्लेम पे ताकि वो गर्म बना रहे। और ऐसा घी हम थोड़ा-थोड़ा डाल के और मिक्स करते जाएंगे मीडियम फ्लेम पे। और जब अच्छे से घी एब्जॉर्ब कर लेगा तो फिर हम और हमारा गर्म तेल और घी फिर से डालेंगे थोड़ा सा। और इस तरह से इसे अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे मीडियम फ्लेम पे। तो इसी तरह से हमें थोड़ा-थोड़ा करके करीब पाँच से छः बार घी और तेल हमारा गर्म-गर्म डालना है। बस हमें घी को उधर साइड में छोटे बर्नर पे लो फ्लेम पे हमें गर्म होने के लिए रहने ही देना है। बस ध्यान रखना है कि वो जले ना।
और इस तरह से हम मिक्स करते जाएंगे बीच बीच में मीडियम फ्लेम पे। और ये घी जो है आप देख सकते हैं थोड़ी देर में अब्जॉर्ब हो जाएगा, ये देखिए, लेकिन बाद में इसका घी पूरा ये निकल जाएगा करीब सत्तर अस्सी परसेंट। तो ये देख सकते हैं हमने हमारा पूरा घी और तेल अच्छे से डाल दिया है। और ये अब इसका जो टेक्सचर आप देख सकते हैं थोड़ा सा फूला फूला सा हमें लगने लगा है besan का। तो बस हमारा जो है बिल्कुल मिश्रण रेडी है। तो अब हम इसको गैस को बंद कर देंगे और दो मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे। तब तक कि हमें जिस भी बर्तन में मिठाई सेट करना है उसको हम हल्का सा घी लगा के ग्रीस कर लेंगे। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, थाली वगैरह भी ले सकते हैं। अब हम तीनों इसको जो हमारा पूरा मिश्रण है उसको तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमें तिरंगा कलर करना है। तो यहाँ पे मैंने एक पार्ट ले लिया है और इसमें थोड़ा सा मैं ग्रीन कलर जो है फूड कलर वो डाल रही हूँ। आप बिना कलर के भी सिंपल एक ही सिंपल जो है पीला वो वैसा खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आज Independence Day है तो मैंने सोचा तीन कलर में इसको हम ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ग्रीन कलर रेडी है इसको मैं पतला पतला सा फैला दूँगी अच्छे से, ये देख सकते हैं आप। और उसके बाद जो हमारा सेकंड पार्ट है, अब ये वाइट तो नहीं है लेकिन थोड़ा सा वाइट जैसा है, क्रीम पीलापन पे है, लेकिन ठीक है हम यही फैला देंगे इसको अच्छे से, पतली लेयर इसकी भी। और उसके बाद जो है हमारा जो ये घी साइड में इसे एक्स्ट्रा हटते जाएगा तो उसको हमें कटोरी में निकालते जाएंगे। और यहाँ पे मेरा हल्का ऑरेंज कलर में था तो मैंने थोड़ा सा उसमें रेड फूड कलर डाल के उसको थोड़ा डार्क ऑरेंज कलर कर लिया है। और हमारा जो आखिरी हिस्सा बचा है तीसरा, उसमें हम ऑरेंज कलर डाल के मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और ये हमारा तीसरा कलर भी रेडी है। इसके ऊपर अब हम ऑरेंज कलर की हमारी लेयर जो है अच्छे से फैला के पतली पतली और लगा देंगे, जिससे कि हमारी तीन कलर बढ़िया रेडी हो जाएंगे तिरंगे के। और ये घी अच्छे से हमें पूरा पहले निथार लेना है कटोरी में। और ये आप देख सकते हैं हमने जितना घी और तेल डाला था उसका करीब सत्तर पचहत्तर परसेंट घी वो अपने आप रिलीज़ कर देता है ये जो मिश्रण है। तो हमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि इतना घी तेल गया है। अब इसको हम ढक के हमारे बर्तन को थोड़ा सा फ्रिज में पंद्रह बीस मिनट के लिए सेट कर लेंगे पहले। और उसके बाद हल्का सा आसपास से चाकू से स्क्रैप करके और बर्तन को पलट के हम और टैप करेंगे तो ये हमारी जो मिठाई है बड़ी आसानी से निकल जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं। और इसको मैं स्क्वायर्स में कट करूँगी। आपको जो भी शेप पसंद हो, गोल या फिर ट्रायंगल या जैसा भी आपको शेप पसंद हो उस शेप में आप कट कर सकते हैं। तो ये हमारी एकदम टेस्टी यम्मी मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बिल्कुल रेडी है फ्रेंड। और इसे हमने सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स से बनाया है बिल्कुल, तो आप आराम से इसे ट्राई कर सकते हैं। आ, बस इसमें थोड़ा सा तेल घी तो फ्रेंड्स ज़्यादा है, तो इसको खाने के बाद वॉक करना या फिर जॉगिंग करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारी सेहत का हमें बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए, लेकिन कभी कभार थोड़ा चलता है। और फ्रेंड हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और देखते रहिए Mamma's food corner. Thank you.